नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है कि 378 दिन से चल रहा किसान आंदोलन अब खत्म हो चुका है। राकेश टिकैत के साथ Gurnam singh chaduni की तरफ से भी यही कहा गया, डेट भी दे दी है 11 से 13 तारीख के बीच में अब सभी बॉर्डर खाली हो जाएंगे। ये लगातार बड़ी खबर है कि जिस तरीके से किसान अभी तक बॉर्डरों पर अड़े हुए थे, राकेश टिकैत लगातार कोई ना कोई मौका ढूंढ रहे थे आंदोलन पर बैठने का, पर आज किसान संगठनों की तरफ से, Samyukt Kisan Morcha की तरफ से ऐलान कर दिया गया है कि किसान आंदोलन को अब खत्म किया जा रहा है। आपने देखा कि 19 नवंबर को देश के प्रधानमंत्री ने तीनों कृषि कानून वापस ले लिए। उसके बाद लगातार यही कयास लगाए जा रहे थे कि अब किसान आंदोलन खत्म हो जाएगा। किसान आंदोलन जो है वो तीन कृषि कानून को लेकर ही बैठे थे किसान नेता, और अब किसान नेताओं को जाना चाहिए। तो आज ऐलान कर दिया है राकेश टिकैत और Samyukt Kisan Morcha ने कि किसान आंदोलन का अब खात्मा होता है। लगातार सुबगुहार लगातार हो रही थी, चीजें गलियारों, राजनीतिक गलियारों से निकलकर बार-बार पर आ रही थी कि किसान आंदोलन है वो खत्म हो सकता है, पर जो पेच अड़ा हुआ था वो लगातार इसी चीज पर अड़ा हुआ था कि 700 किसानों की जो मौत हुई है उसको लेकर केंद्र सरकार कुछ बात करे, केंद्र सरकार कुछ प्रताप, प्रस्ताव लेकर आए। तो केंद्र सरकार की तरफ से बात मान ली गई है कि हम तीनों कृषि कानूनों के बाद अब सात जितने भी किसानों के ऊपर जो केस हुआ है वो केंद्र सरकार की तरफ से वापस लेने के लिए मंजूरी दे दी गई थी। और आज जो मीटिंग हुई है उसके बाद किसान संगठनों की तरफ से साफ कर दिया गया है कि अब किसान आंदोलन पर खात्मे की मोहर लग चुकी है, क्योंकि लगातार किसान नेता हो या फिर राकेश टिकैत या दर्शन पाल, इनकी तरफ से लगातार ये बात कही जा रही थी कि Samyukt Kisan Morcha की तरफ से लास्ट एक्शन लिया जाएगा, तारीख बताई जाएगी, संयुक्त मोर्चा जो डिसाइड करेगा किसान आंदोलन के भविष्य को लेकर वही बात मानी जाएगी। तो आज ये बड़ा ऐलान जो हुआ है, यानी कि अब रोड खाली हो जाएंगे दिल्ली के। इससे पहले आपको बता दें कि सिंघू बॉर्डर से लेकर टीकरी बॉर्डर पर जो टेंट थे, जो लगातार एक साल से ज्यादा लोगों ने बनाकर रखे थे, जहां लगातार पार्टियां हो रही थी, अब वो पूरी तरीके से टेंट अब उखड़ने लगे हैं। लोग अब अपने घर जाने का रास्ता देख रहे हैं। और अब कुछ देर पहले भी लोगों का यही कहना था, जो लोग टेंट उखाड़ कर घर ले जा रहे थे, उन्होंने कहा कि अब हमारा आंदोलन खत्म हो चुका है और जो आखिरी फैसला है वो Samyukt Kisan Morcha की तरफ से लिया जाएगा। यानी कि केंद्र सरकार की तरफ से जो मास्टर स्ट्रोक 19 नवंबर को खेला गया था कि अब कृषि कानूनों को वापस ले लिया जाना चाहिए, दिल्ली की सड़कों को खाली करा देना चाहिए, तो अब दिल्ली की सड़कें जो है वो खाली होने जा रही हैं। राकेश टिकैत ने कह दिया है कि 11 दिसंबर तक ये रोड खाली हो जाएंगे या फिर ज्यादा से ज्यादा टाइम लगेगा तो 13-14 दिसंबर तक रोडों को खाली कर दिया जाएगा।
जो किसान है जो अभी तक घर लौट चुका है और उसके बाद जितने भी जो अभी किसान रह गए थे, किसान नेता रह गए थे, उनकी तरफ से भी ऐलान कर दिया गया है कि अब हम घर की तरफ जा रहे हैं, Kisan Andolan खत्म हो चुका है। यहाँ राकेश टिकैत ने एक बार को ये कहा कि हम आंदोलन खत्म कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इनका कहना है कि अगर और कुछ मांगे हुई या फिर चीजें में हमें गड़बड़ी दिखी तो हम फिर से रोडों पर आके बैठेंगे। तो वहीं हरियाणा से आने वाले Gurnam singh chaduni का कहना है कि सरकार से हमारी यही मांग थी, सरकार से हम लगातार यही कहने का प्रयास कर रहे थे कि जितने भी किसानों के ऊपर केस हुए हैं, जितने भी आंदोलन के दौरान जितने भी किसानों के ऊपर केस हैं, उन्हें वापस ले केंद्र सरकार, हमारी मांग मान ली गई है, हम जीत कर घर जा रहे हैं। इस तरीके से किसान नेताओं का कहना है। पर इसी बीच ये भी बड़ी खबर है कि लगातार बॉर्डरों पर डटे रहने वाले राकेश टिकैत और केंद्र सरकार को धमकी देने वाले, विपक्ष को लगातार सपोर्ट करने वाले राकेश टिकैत भी आज इस बात को मान चुके हैं, क्योंकि राकेश टिकैत कहीं ना कहीं अकेले पड़ चुके हैं, क्योंकि इतने ज्यादा तादाद में जो किसान संगठन है, किसान नेता है, अब अगर वो केंद्र सरकार के साथ जाने के लिए राजी हैं, उनकी तरफ से कह दिया गया है कि हमारी जो मांगे थी वो सरकार ने मान ली है और अब हमें इससे ज्यादा कुछ चाहिए नहीं, क्योंकि जो जिन व्यक्तियों की, जिन किसानों की मौत हुई है उसको लेकर भी प्रस्ताव दिया गया केंद्र सरकार की तरफ से, जिस पर आज मीटिंग भी हुई Samyukt Kisan Morcha की तरफ से भी जो कमेटी बनाई गई थी उसमें हर राज्य से आने वाले किसान नेता शामिल थे। एमएसपी को लेकर भी लगातार जिस तरीके से किसान नेताओं की तरफ से मांग उठाई जा रही थी कि एमएसपी को लेकर लेकर सरकार, अ, सर, सरकार जो है वो कानून बनाए, जहां एक तरफ हरियाणा के मुख्यमंत्री ने साफ कर दिया था कि एमएसपी को लेकर कानून बनना असंभव है, तो वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार की तरफ से भी कमेटी का गठन किया गया कि हम इस पर विचार विमर्श करेंगे, इसमें कई तरीके के लोग, कृषि वैज्ञानिक सारे लोग शामिल होंगे, किसान नेता भी शामिल होंगे। तो उसके बाद अब किसानों ने हटना तय कर लिया है, किसान अपने घर जाने लगे हैं। आपको बता दें कि ये अभी की बात नहीं है कि किसान अपने घर जा रहे हैं। जिस दिन से देश के प्रधानमंत्री ने तीनों कृषि कानूनों को वापस लिया, देश के प्रधानमंत्री ने सभी से हाथ जोड़कर निवेदन किया कि अब किसानों को घर लौट जाना चाहिए, मैं कृषि कानून जो हूं वो वापस ले रहा हूं। उसके बावजूद भी राकेश टिकैत जैसे जो नेता थे वो लगातार रोडों पर अड़े रहने के लिए कोई ना कोई मांग लेकर सामने आ रहे थे। उनका ये कहना था कि तीनों कृषि कानून जो है वो संसद में रद्द होने चाहिए और उनतीस नवंबर को ये तीनों कानून संसद में भी रद्द होने के बाद आज ये बड़ा फैसला सामने आया है, क्योंकि राकेश टिकैत लगातार छब्बीस जनवरी को लेकर या फिर आगे की रणनीति को लेकर बार-बार पे वो इस तरीके की बात कह रहे थे कि हमारा जो आंदोलन है वो दो हज़ार चौबीस तक भी चल सकता है, जब सरकारें इतने टाइम तक चल सकती हैं तो आंदोलन क्यों इतने समय तक नहीं चल सकता। पर आज वही राकेश टिकैत ने साफ कह दिया है कि अब वो घर की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि ज्यादातर जो किसान हैं जो जिनकी मांगे सिर्फ तीन कृषि कानूनों को लेकर थी, किसानों पर हुए केसों को लेकर थी, जिनका जो मकसद था वो राजनीति करना नहीं था, वो किसी और मुद्दे से उनका मतलब नहीं था। आज जब वो राकेश टिकैत के साथ नहीं खड़े हैं तो आपको बता दें कि सिंघू बॉर्डर से लेकर गाजीपुर बॉर्डर अब सब पूरा खाली होता हुआ दिखाई दे रहा है। 50 से 60 व्यक्ति अभी तक गाजी बॉर्डर पर थे और अब वो भी घर चले जाएंगे। और सिंघू बॉर्डर की बात करें तो 378 दिन बाद सिंघू बॉर्डर अब खाली हो रहा है। तमाम जो किसान हैं वो घर की तरफ जा रहे हैं। टेंट जो थे अब वो टेंट उखड़ रहे हैं। और जो लंगर की अगर हम बात करें तो लंगर वाले जो व्यक्ति थे जो लगातार एक साल से ज़्यादा इन बॉर्डरों पर खड़े होकर लोगों को लंगर खिला रहे थे, वो पहले ही अपने घर की तरफ जा चुके हैं। यानी कि केंद्र सरकार की जिस तरीके से चीज़ें चाह रही थी वो चीज़ें निकल कर सामने आ रही हैं। दिल्ली की जनता की भी बात करें जो लगातार आक्रोश में थी इस आंदोलन को लेकर, क्योंकि आने जाने वाले लोगों का जो खर्चा है वो काफ़ी ज़्यादा, साठ हज़ार करोड़ से ज़्यादा का खर्चा उन आने जाने वाले लोगों का हुआ है, जो लगातार एक साल से घूमकर ईंधन का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे थे। कोई दफ्तर जाने में लेट हो रहा था तो किसी का कारोबार को लेकर नुकसान सामने आया था। तो आज सबको लेकर आज दिल्ली की जनता के लिए भी बड़ी खबर है, uttar pradesh के उन बॉर्डरों के आसपास रहने वाले लोगों के लिए भी बड़ी खबर है, जो सिंघू बॉर्डर, गाजीपुर बॉर्डर के पास रहने वाले लोग हैं जो लगातार स्कूल से लेकर दफ्तर जाते हैं, आज उसको लेकर भी खबर सामने आ रही है कि अब किसान आंदोलन का खात्मा हो चुका है। एक साल से चल रहे आंदोलन का खात्मा है और एक के बाद एक किसान नेताओं का ये भी कहना है कि वो आगे चलकर समीक्षा मीटिंग करेंगे, इसको लेकर और भी ज्यादा मीटिंग होंगी। पर अब जो बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो सिर्फ यही दिखाई दे रही है कि अब किसान आंदोलन के खात्मे को लेकर राकेश टिकैत भी कह चुके हैं, क्योंकि जो ज्यादातर संगठन है उनकी मांग सिर्फ यही थी कि जो किसानों पर केस हुए हैं वो वापस होने चाहिए। पराली को लेकर पहले ही कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने कह दिया था कि हम जो है जितने भी केसेस लोगों के ऊपर हुए हैं उसको लेकर अब पराली अगर कोई किसान जलाता है तो उसके ऊपर केस नहीं होगा। और अब जाके एमएसपी को लेकर भी केंद्र सरकार की तरफ से जब समिति का गठन कर दिया गया है, कमेटी बना दी गई है, तो अब कोई मुद्दा नहीं रह गया रोडों पर बैठने का। और लगातार जिस तरीके से जनता आक्रोश में है, सवाल पूछ रही है कि अब कौन सा मकसद है रोडों पर बैठने का, एक ये भी कारण हो सकता है जिसकी वजह से अब किसान नेताओं को अब रोडों से हटने के लिए मजबूर है और अब जाकर वो रोडों से हटे हैं, क्योंकि अब कोई मकसद नहीं रह गया है। अगर राकेश टिकैत की भी बात की जाए तो जहां एक एक करके केंद्र सरकार की तरफ से सारे मसौदे मान लिए गए, जहां पराली को लेकर बात साफ कर दी गई, एमएसपी को लेकर कमेटी बना दी गई और जितने भी मामले दर्ज हुए हैं किसानों के ऊपर उसमें भी केंद्र सरकार ने कह दिया है कि लिखित में देने के लिए तैयार है, क्योंकि लिखित में लेने के लिए ही नेताओं की तरफ से लगातार इस बात को कहा जा रहा था। और बात करें हम अगर पांच लाख रुपए, क्योंकि राकेश टिकैत की तरफ से लगातार मांगों को बढ़ाया गया, कभी उन्हें बिजली के संशोधन को जो ड्राफ्ट है उसको लेकर बात की और कभी बैंकों के निजीकरण को लेकर भी राकेश टिकैत की तरफ से बात को आगे बढ़ाने का प्रयास किया गया कि राकेश टिकैत किसी न किसी मुद्दे को लेकर रोडों पर बैठे रहे, पर आज सवेरे जो मीटिंग हुई और लगातार जो कल सिंघू बॉर्डर पर मीटिंग हुई, वहां पर चीजें यही निकलकर सामने आई, किसान भी घर की तरफ जा रहे हैं और इसीलिए अब किसान नेताओं की तरफ से ऐलान कर दिया गया है इस खात्मे को लेकर, यानी कि अब ज्यादा दिनों तक जो विपक्षी पार्टियां लगातार किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर या फिर इन्हीं किसानों के पीछे बैकफुट पर आकर राजनीति कर रही थी, आज उस विपक्ष का भी पूरी तरीके से भांडाफोड़ हो चुका है और आज उस विपक्ष के पास भी कोई मुद्दा नहीं है राजनीति करने के लिए। लगातार ट्विटर पर किसानों के नाम को लेकर राजनीति करने वाले Rahul gandhi का इस पर क्या कहना होगा, जो लगातार ये कहते थे कि देश के प्रधानमंत्री कितनी बार माफी मांगेंगे, आज उन Rahul gandhi से लेकर ममता बनर्जी के पास कोई भी मुद्दा नहीं बचा है और ना ही तो राकेश टिकैत के पास अब कोई फंडिंग आ रही है। और यही बड़ा कारण है कि अब जो आंदोलन है वो समाप्त हो चुका है, किसान अपने घर जा रहे हैं, टेंट जो है वो उखड़ने लगे हैं और पहले से ही जो लंगर करने वाले व्यक्ति थे वो घर लौट चुके हैं, जहां जनता की बड़ी जीत हुई है क्योंकि लगातार लोगों को समस्या का सामना करना पड़ रहा था। देश का किसान अब खेतों में जा चुका है। इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए और आंदोलन खत्म होने से क्या कहना है आप हमें जरूर बताइए। धन्यवाद।